इन और्बेट मॉल में मेरी क्रिस्मस देख कर दिन की शुरुवात की। पर शाम को हम वर्सोवा बीच पर गए, जहां का संसेट हमने मिस कर दिया। लेकिन हमें आसमान में रंगों की खेल देखने का मौका मिला। वर्सोवा बीच पर कुछ देर बिताने के बाद हम लोखनवाला मार्केट गए, जहां पर हमने शॉपिंग तो कुछ नहीं किया, पर बहुत कुछ खाया। शनिवार बहुत ही अच्छा रहा हमारे लिए, क्यूंकि हमें वर्सोवा बीच काफी पसंद आया। हमने तो बीच को अलविदा कहने के समय पर ही तैय कर लिया, कि हम पर से कभी हाँ आएंगे, लोखनवाला के बाड़े में क्या कहे, वहाँ इतनी सारी स्वादिष्ट खानी की दुकाने हैं कि पूछो ही मत, एक बार आओगे तो बार बार आने का मन करेगा। रविवार की शाम हमने जुहू में बिताई, जुहू बीच के साथ हमारी कुछ अच्छी अच्छी यादे जुरी हुई है, हम यहाँ सिर्फुन यादों को ताजा करने आये हैं, जुहू आये हैं मतलब शिपसागर का चाट खाना और बिग बी के जल्शा बंगलो का पोटो लेना तो लाजमी है, मुंबई में कभी समुंदर के किनार एक घूमने निकलो तो समय का पता ही नहीं चलता, अब पता चलेगा कैसे, यहाँ पे लोग अकसर लहरों की धुन में जो खो जाते हैं, जुहू बीच को अलविदा कहकर राम जी का दर्शन करने के बाद जल्शा पंगलो देख कर हम घर लोटाए, अगले दिन यानि सोमवार की शामकों हम पासी के राम मंदिर में प्रभूश्री राम जी की दर्शन करने आये थे, यहाँ आकर देखा हजारों लोग आये हुए हैं, जशन मनाया जा रहा है, तो हम कैसे भला इस जशन में शामिलना होते है प्रभूश्राइब